हेलो फ्रेंड्स मैं जोती आप सभी का मेरे चैनल में बार फिर से स्वागत करती हूँ आज की रेसीपी में लाई हूँ मखाने की खीर बहुत ही गाड़ी और बहुत ही असान तरीके से बन जाने वाली रेसीपी है मैंने ये चार मेंबर्स के लिए बनाया है फ्रेंड्स आप रेसीपी ज़रूर ट्राइ कीजिएगा अपने फैंबर्स में लाइएगा चलिए रेसीपी की तरफ बढ़ते हैं मैंने कड़ाई ली है कड़ाई में मैंने देसी घी डालकर अच्छे से गरम कर लिया है मैंने 2-3 चमच घी लिया है अब मैंसमें कुछ ड्राइफूट्स फ् अब बडाजू को फ्राई करें अब मैं पहले बादाम और काजू को फ्राई करके निकाल लोंगी बिल्कुफ लो आज पे करश्कियाज मैं मतर्ष तूर थेँ क्योंकि बहुत जल्दी जल जाते हैं देखिया हमारे बहुत ही सुन दर काजू और बादाम हो रहए है विपुस्लों आज पर मैंने किया है इनको देखिये रिटूल अच्छी से फ्राइय हो चुके अब हम इसको निकाल लेंगे अब हम इसमें डालेंगे किश मिश इसको भी हम बहुत ही धी में आज में फ्राई कर लेंगे ऐ प्रेंट से बहुत ही ठेस्टी लगती है खाने में और बनाने में भी बहुत ही आसान है आप ही ज़रूर एकबर रश्रुआपी ट्राई किज oral auction know कमेंट कीजेगा और शेयर कीजेगा और प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूलेगा मैंने एक कटोरी के हिसाब से एक मखाना लिया है मखाने को मैं अच्छे से उसी घी में फ्राइ कर लोंगी जिसमें ड्राइर फूट्स फ्राइब किये थे हुआ है ईसको बिल्कुल लॉएम फ्लें में नहीं और जब तक करना अच्र करना है जब तक बिल्कूल अच्छी तरीके से कड़कना हो जाए जो हातों से टूट में लगे उतनी पाउडर बनाने के हमें जरुरत नहीं है तो दरदरा रखिएगा इसी के साथ मैं इसमें इलाइची भी पीज दोंगी इलाइची आप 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 ऑप्शनल है बिल्कुली इस टैप आप इलाइची पाउडर का भी इस्तमाल कर सकते हैं अब मैंने उसी कड़ाई में वापिस उसी कड़ाई को मैंने वापिस गरम किया और मैं उसमें एक से दो कप दूद ले रही हूं दो कप दूद लिया है मैंने जो कप दूद लिया है इसको मैं अच्छे से बका करके एक कप करना है हमें इस दूद को दूद मेरा अलोड़ी गर कि यह बहुत ही अच्छा लगता है अब मैं इसको दूद में मिला दूँगी और अच्छे से पकाऊंगी यह बिल्कुल आप मेडियम आज में पकाईएगा क्योंकि दूद गिरने का भी डर रहता है और आपको इसको कंटेन्स चलाना है थोड़ी तर के लिए देखिए हमारी म करना ना भूलिए हमारी जो यह रसीपी है बहुत ही अच्छे से बन रही है अब हम इसको मेडियम आज पर दोड़ी तक छोड़ देंगे देखिए अब जो हमारी रसीपी है उसका जो दूद है एक मक से बिल्कुल दो कप से एक कप हो चुका है अब जो हमारी ड्राय फूट से मैंने उसको कट कर लिया है कट करके मैंने अपने खीर में एड़ कर लिया है अब हम चीनी एड़ करेंगे आप अपने साब से एड़ किजेगा मैंने आदी से भी थोड़ी कम कटोरी चीनी एड़ किया है मैं थोड़ा कम मीठा किया है आप अपने कॉड़ी मीठा कर सकते है अब कांटिनुस चलाईब जब तक चीनी गल माघ जाए हमारे खीर बिल्कुल रैडि हो री है PRAINTS देखे किटनी प्यारी और कि्तनी सुंदर खिर लग रही है हमारी बिल्कुल रबड़ी जैसे हमारी खीर दिख रही है hanging में बहुत ही पारी और नहीं आलए हमारी खीर Tוric cambi एक भी खीर केसिए हो गरी है वाउ और इसमय बिल्कुल भी हमको जारा महरत नहीं करनी पड़ी दें पर इसने हैं हैं एक हम को हैगा नहीं करने करर दाही है इसको मैं सर्फ कर रही हूँ, आप इसको गार्निश कर सकते हैं थोड़े से ड्राइफ्रूट्स के साथ, यह हमारी बहुत ही डेस्ती खीर बनके रड़ी है, आप भी यह ट्राइ किजिए, फटाफट बाइफ्रेंड